Hello everyone, welcome back to Deesha Classes. उम्मीद करती हूँ मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी और किसी न किसी एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने में या आपके बिजनेस को ग्रो करने में ज़रूर हेल्पफुल होंगी। आज हम डिस्कस करेंगे PHILIP KOTLER की बुक का चैप्टर नंबर 18 पार्ट 30। इस चैप्टर के भी 29 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोडेड है मेरे चैनल Deesha Classes पर। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे तो आप हमारी मार्केटिंग की प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको वीडियो के एंड में प्रोवाइड करवा दूंगी। चैप्टर नंबर 18 हमारा है मैनेजिंग मास कम्युनिकेशंस। जब हम कम्युनिकेशन के मेथड्स की बात करते हैं तो PHILIP KOTLER की बुक में टोटल 8 मेथड्स गिवन हैं जिनके थ्रू आप अपनी कम्युनिकेशन को टारगेट ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। उन 8 कम्युनिकेशन के मेथड्स में से 4 कम्युनिकेशन के मेथड्स ऐसे हैं जिनके थ्रू आप अपनी कम्युनिकेशन को मास लेवल के ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। वो 4 मेथड्स कौन से हैं? Advertising, sales promotion, events and experiences and public relations. इन 4 मेथड्स के थ्रू आप अपनी कम्युनिकेशन को मास लेवल के ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। इन चारों ही मेथड्स को हम इस चैप्टर में डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं कि क्या इनका प्रोसेस होता है जब हम इनको तैयार करते हैं, क्या इनकी एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है। तो जो इस चैप्टर के 21 पार्ट्स हैं उनमें हमने कवर किया है एडवर्टाइजिंग को डिटेल में। ट्वेंटी सेकेंड पार्ट से हमने स्टार्ट कर रखा है SALES PROMOTION को। SALES PROMOTION का प्रोसेस हम डिस्कस कर रहे हैं, तो एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं इसका प्रोसेस है क्या। अगर मैं बात करूं SALES PROMOTION के प्रोसेस की, या आप बोल सकते हैं मेजर डिसीजंस कौन से कौन से आपको लेने पड़ते हैं जब आप SALES PROMOTION के लिए अपना प्रोग्राम तैयार कर रहे होते हैं, तो इसमें टोटल हमारे पास कितने स्टेप्स हैं? 5। इन स्टेप्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहला स्टेप हमारा है इस्टेब्लिश इट्स ऑब्जेक्टिव। सबसे पहले तो कंपनी को ये इस्टेब्लिश करना है कि उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है जो वो SALES PROMOTION के प्रोग्राम के थ्रू अचीव करना चाहता है। ऑब्जेक्टिव डिसाइड करने के बाद फिर कंपनी को सेलेक्ट करना है टूल्स को, या हम कह सकते हैं SALES PROMOTION के मेथड्स को, कि किन टूल्स के थ्रू वो अपने प्रोडक्ट को की SALES PROMOTION करेगा। क्योंकि हमारे पास बहुत सारे टूल्स या मेथड्स अवेलेबल हैं सेल्स के प्रमोट करने के लिए। कूपन्स हैं, या आप कह सकते हैं प्रीमियम गिफ्ट्स हैं, रिफंड है, डिस्काउंट है, या टाई अप प्रमोशंस हो सकते हैं, फ्री ट्रायल हो सकता है, डेमोन्स्ट्रेशन हो सकता है, डिस्प्ले हो सकता है। तो उन टूल्स में से हमें सेलेक्ट करना है कि किन टूल्स की हेल्प से हम अपने प्रोडक्ट की SALES PROMOTION करेंगे।
फिर फाइनली थर्ड स्टेप पे हमें अपना जो SALES PROMOTION का प्रोग्राम है उसको डेवलप करना है। प्रोग्राम को डेवलप करने का मतलब है हम डिसाइड करेंगे कि क्या हमारे प्रोग्राम की टाइमिंग्स होगी, क्या ड्यूरेशन होगी, किस किस एरिया में हम लॉन्च करेंगे, किन किन कस्टमर्स को हम अवेलेबल करवाएंगे हम अपना ऑफर। तो ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे जब हम प्रोग्राम बनाएंगे। उसके बाद फोर्थ हमारा स्टेप है इम्प्लीमेंट एंड कंट्रोल इट। फिर हम क्या करेंगे, जो हमने प्रोग्राम डिसाइड किया है या तैयार किया है उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे और कंट्रोल करेंगे। और फाइनली फिफ्थ स्टेप पे हम क्या करेंगे, अपने रिजल्ट्स को इवेल्युएट करेंगे कि क्या हमारे ऑब्जेक्टिव्स SALES PROMOTION के जो हमने डिसाइड किए थे वो अचीव हुए हैं या नहीं। तो ये हमारा फाइव स्टेप्स का प्रोसेस है SALES PROMOTION के प्रोग्राम के लिए, या आप कह सकते हैं मेजर डिसीजंस हैं जो किसी भी कंपनी को लेने पड़ते हैं अगर वो SALES PROMOTION करना चाहती है। तो इस प्रोसेस में से दो स्टेप्स, दो नहीं तीन स्टेप्स को हम कंप्लीट कर चुके हैं जो हमारे पहले वाले पार्ट्स हैं। आज हम फोर्थ और फिफ्थ दोनों ही स्टेप्स को कवर करेंगे और इस बुक में दोनों ही स्टेप्स इकट्ठे दे रखे हैं, तो इकट्ठे आज हमारा SALES PROMOTION का ये टॉपिक भी कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा स्टेप फोर और five, implementing and evaluating the program. जब आपका प्रोग्राम बिल्कुल तैयार हो गया कि कब आप लॉन्च करेंगे, कहाँ लॉन्च करेंगे, किन कंज्यूमर्स को पार्टिसिपेशन देंगे, क्या ड्यूरेशन होगी, क्या साइज़ होगा, क्या आपका बजट होगा, प्रोग्राम हमारा तैयार हो गया है। उसके बाद अब हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और इम्प्लीमेंट करने के बाद अपने प्रोग्राम को हम इवेल्युएट करेंगे, मेजर करेंगे कि क्या हमारे रिजल्ट्स हैं, क्या हमने अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर लिया या नहीं। तो ये फोर्थ और फिफ्थ स्टेप के साथ हमारा SALES PROMOTION का भी जो ये प्रोग्राम है या टॉपिक है कंप्लीट हो जाएगा। Marketing managers implementation and control plans must cover lead time and sell in time for each individual promotion. ये कह रहा है जो मार्केटिंग मैनेजर है, जब भी वो अपने प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करेगा और उसको कंट्रोल करेगा तो उसको दो चीज़ों को ध्यान रखना है हर एक इंडिविजुअल प्रमोशन के लिए। बेशक आप कूपन का यूज़ कर रहे हैं, बेशक आप प्रीमियम और गिफ्ट्स का यूज़ कर रहे हैं या प्राइजेस का यूज़ कर रहे हैं या डेमोन्स्ट्रेशन का, तो दोनों ही हर एक इंडिविजुअल जो भी प्रमोशन आप कर रहे हैं उसके केस में मार्केटिंग मैनेजर को दो टाइम का ध्यान रखना है। एक है हमारा LEAD TIME, एक है हमारा SELL-IN-TIME। अब LEAD TIME क्या होता है? Lead time is the time necessary to prepare the program Prior to launching it, ये कह रहा है लॉन्च करने से पहले का जो हमारा टाइम होता है जब हम प्रोग्राम को प्रिपेयर करते हैं उसे हमने बोला है LEAD TIME। तो दोनों ही चीज़ों को आपने ध्यान में रखना है, ये नहीं कि भी आप हड़बड़ाजी में जल्दी जल्दी करने के चक्कर में LEAD TIME कम लें और प्रोग्राम को अच्छे से डेवलप ही ना कर पाएँ, अच्छे से प्रिपेयर ही ना कर पाएँ। तो मार्केटिंग मैनेजर जब भी इंप्लीमेंट करने जाए या अपने प्रोग्राम को कंट्रोल करे तो LEAD TIME का ध्यान रखना है। मतलब lead time is the time necessary to prepare the program prior to launching it. उसे लॉन्च करने से पहले उसे आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। SELL-IN-TIME begins with the promotion launch and ends when approximately 95% of the deal merchandise is in the hands of consumer. और SELL-IN-TIME हमारा कब स्टार्ट होता है? जब आपका प्रमोशन लॉन्च हो जाता है और 95% ऑफ द जो डील है मर्केंडाइज वो किसके हाथ में है? कंज्यूमर्स के हाथ में। SELL-IN-TIME का मतलब है जब आपने प्रोग्राम को लॉन्च कर दिया और लॉन्च करने के बाद जो आपका प्रोग्राम में जो भी आपने मर्केंडाइज जो भी आपने अवेलेबल करवाया है, जो भी SALES PROMOTION आपने किया है, वो जो आइटम है वो 95% डील की कंज्यूमर्स के हाथ में जा चुकी है। अगर सैंपल्स हैं तो आपके जो 95% सैंपल्स हैं वो कंज्यूमर के पास चले गए हैं। कूपन्स हैं तो 95% कंज्यूमर्स के पास चले गए हैं जो रिडीम होंगे, या फिर कोई गिफ्ट्स है, कोई प्रीमियम है, वो भी 95% किसके हाथ में है? कंज्यूमर्स के हाथ में। तो इसे हम बोलते हैं SELL-IN-TIME। तो जब भी आप प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करेगा मार्केटिंग मैनेजर तो उसे दो टाइम का ध्यान रखना है, एक है LEAD TIME और एक है SELL-IN-TIME। SELL-IN-TIME स्टार्ट होता है जब आप अपने प्रमोशन के प्रोग्राम को लॉन्च करते हैं और कब खत्म होता है? एंड्स व्हेन अप्रोक्सीमेटली 90% जो आपकी प्रमोशन की डील थी वो किसके हाथ में चली जाती है? कंज्यूमर के हाथ में। तो ये था हमारा इंप्लीमेंटेशन कि कैसे आपको इंप्लीमेंट करना है। अब हम बात कर लेते हैं इवेल्युएटिंग द प्रोग्राम। अब जो मार्केटर है या मार्केटिंग मैनेजर है उसको इवेल्युएट करना है कि उसके RESULTS क्या हैं या हमारा प्रोग्राम कैसा रहा। Manufacturers can evaluate the program using sales data, consumer survey and experiment. अब हमारे पास तीन मेथड्स हैं अपने प्रोग्राम को इवेल्युएट करने के लिए, उसके RESULTS को जानने के लिए। एक तो मेथड हमारे पास है SALES का DATA। आप SALES का DATA उठाएँ, देखें कि क्या एक्चुअल में आपकी SALES इंक्रीज हुई है या नहीं, प्रमोशन से पहले SALES क्या थी, अब SALES क्या है। दूसरा मेथड हमारे पास है कंज्यूमर का सर्वे। आप कंज्यूमर का सर्वे कर सकते हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं क्वेश्चनेयर के थ्रू सर्वे कर सकते हैं कि क्या उन्हें हमारा प्रमोशन अच्छा लगा, क्या उसके बाद उन्होंने से मतलब हमारे प्रोडक्ट को परचेज करना शुरू किया है, क्या वो पहले किसी और ब्रांड के प्रोडक्ट को यूज़ करते थे। तो कंज्यूमर से हम DATA इकट्ठा कर सकते हैं अपने प्रोग्राम से रिलेटेड। थर्ड हमारे पास है, हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंट का मतलब है कि आप कुछ कस्टमर्स को तो अपने प्रमोशन का ऑफर दें और कुछ को ना दें।
फिर आप ये डिसाइड करें कि जिनको आपने ऑफर दिया था क्या उनके सेल्स पैटर्न में कुछ डिफरेंस है एज कंपेयर टू जिनको आपने वो ऑफर नहीं दिया था। तो ऐसे करके आप जो एक्सपेरिमेंट है वो भी कर सकते हैं और अपने प्रोग्राम को इवेल्युएट कर सकते हैं। तो इन तीनों को ही हम देखते हैं कि कैसे हमें इवेल्युएट करना है। सबसे पहले है सेल्स SCANNER DATA, ये हमारा ए हो गया। Helps analyse the types of people who took advantage of the promotion. जब आप सेल्स के डाटा को एनालाइज करते हैं तो आपको ये पता चलता है कि आपके जो प्रमोशन की एडवांटेज है वो किस टाइप के पीपल ने उठाई है, मतलब किस टाइप का कस्टमर आपके प्रोडक्ट की तरफ अट्रैक्ट हुआ है प्रमोशन की वजह से। What they brought before the promotion, वो प्रमोशन से पहले क्या खरीदते थे। How they behave later towards the brand, लेकिन प्रमोशन के बाद उन्होंने ब्रांड की तरफ कैसा बिहेव किया है। एंड अदर ब्रांड्स, और आपके प्रमोशन के बाद उन्होंने आपकी ब्रांड की तरफ कैसे बिहेव किया है और अदर ब्रांड्स की तरफ कैसे बिहेव करा है। तो ये सारी चीज़ें आप जान सकते हैं जब आप सेल्स के डाटा को एनालाइज करेंगे कि किस टाइप के कस्टमर ने हमारा बेनिफिट लिया है, पहले उनका प्रमोशन से पहले उनका रिस्पॉन्स कैसा था या क्या वो परचेज करते थे, प्रमोशन के बाद उन्होंने हमारी ब्रांड की तरफ कैसा बिहेव किया है या अदर ब्रांड्स की तरफ उनका बिहेवियर क्या रहा है। Sales promotions are most successful when they attract competitors' customers who then switch. Sales promotion कब सक्सेसफुल माना जाता है? जब आप ये मतलब जो आपके कॉम्पिटिटर के कस्टमर्स हैं उनको अपनी ब्रांड की तरफ अट्रैक्ट करने में सक्सेसफुल हो जाएं और बाद में वही कस्टमर्स आपकी ब्रांड पर स्विच कर जाएं। अगर कॉम्पिटिटर के कस्टमर्स आपकी ब्रांड पे स्विच कर गए SALES PROMOTION की वजह से, तो हम कह सकते हैं कि हमारा SALES PROMOTION का जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुल था। तो एक मेथड तो है हमारे पास ये। सेकंड देख लेते हैं। सेकंड हमारे पास है consumer survey. Can uncover how many consumers recall the promotion. Consumer survey में हम पहले तो उन्हें ये पूछते हैं कि कितने कंज्यूमर्स को याद है हमारा प्रमोशन, कि ऐसा कोई प्रमोशन भी आया था, ऐसा भी कोई फ्री गिफ्ट्स मिले थे। What they thought of it, क्या वो उसके बारे में सोचते हैं हमारे प्रोग्राम के बारे में, कैसी उनकी, अ, हम कह सकते हैं थिंकिंग है। How many took advantage of it, फिर हम ये भी देख सकते हैं कितने लोगों ने उसमें से एडवांटेज ली है, कितनों ने उसका फ़ायदा उठाया है। And how it affected later brand choice behaviour, और अगर प्रमोशन के बाद जब हमने ऑफर बंद कर दिया उसके बाद हमारा जो ब्रांड का उनका चॉइस का डिसीजन होता है वो कैसे हमारे प्रमोशन ने इफेक्ट किया है, क्या वो ऑफर के बाद हमारी ब्रांड को चूज कर रहे हैं या नहीं, तो ये भी हम उनसे सर्वे के थ्रू पूछ सकते हैं।
थर्ड मेथड हमारे पास है experiments. Experiments vary such attributes as incentive value. Experiment करने का मतलब है कि आप जो भी आपके फीचर्स हैं प्रोग्राम के, उनको आप चेंज कर दो। कुछ कंज्यूमर्स को कुछ वेराइटी दो, मतलब इंसेंटिव की फॉर्म में, किसी को कुछ दो। जैसे मान लो आपको एक्सपेरिमेंट करना है कि कूपन्स अच्छे हैं या प्रीमियम, तो कुछ कंज्यूमर्स को आप कूपन्स अवेलेबल करवा सकते हो, कुछ को आप गिफ्ट्स और प्रीमियम दे सकते हो। तो आपकी जो इंसेंटिव वैल्यू है उसको आप चेंज कर दो, या आप ड्यूरेशन को चेंज कर दो। किसी एरिया में आपने एक महीना अपना प्रमोशन का ऑफर चलाया, किसी एरिया में सिर्फ आपने चार दिन चलाया, या फिर आप डिस्ट्रीब्यूशन का मीडिया चेंज कर दो। पहले आपने क्या किया, किसी एरिया में या किसी थोड़े से कंज्यूमर्स के लिए पॉइंट ऑफ परचेज पे उसको रखा SALES PROMOTION के ऑफर को, किसी के लिए आपने ऑनलाइन डिस्ट्रीब्यूट किया, कहीं आपने मेल के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट किया। तो ऐसे करके जो हमारे इंसेंटिव है उसके फीचर्स को चेंज करके हम experiments कर सकते हैं कि कौन सा हमारे लिए बेस्ट है, कौन सा हमारा ज़्यादा इफेक्टिव है जो भी प्रमोशन का ऑफर है। For example, coupons can be sent to half the households in a consumer panel. आप क्या करो, कंज्यूमर के पैनल्स बना लो। उन कंज्यूमर के पैनल्स में से हमने क्या किया, जो half of the households थे उनको कूपन सेंड किए। फिर उसके बाद जो scanner data can track whether they led more people to buy the product and when. और फिर उसके बाद आप जो आपका सेल्स का डाटा है उसको स्कैन करो। उसको स्कैन करने के बाद आप ये देखो कि क्या ये उन्हीं हाउस होल्ड में से हैं जिनको आपने कूपन्स दिए थे जो अब परचेज करने आए हैं, या फिर दूसरे हाउस होल्ड्स में से हैं जिनको आपने कूपन्स नहीं दिए थे। वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका प्रमोशन का ऑफर कैसा था। अगर most of the households वही हैं जिनको हमने कूपन्स दिए थे, इसका मतलब कूपन हमारा एक इफेक्टिव तरीका है SALES PROMOTION का, ऑफर अच्छा है। अगर ऐसा नहीं है तो इसका मतलब कूपन्स इतने इफेक्टिव नहीं हैं और कोई ऑफर हमें देना पड़ेगा। तो ऐसे भी आप क्या कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट करके अपने SALES PROGRAM को इवेल्युएट कर सकते हैं। क्लियर? ये हो गए हमारे तीन मेथड्स। फिर हम बात कर लेते हैं डिसएडवांटेजेस की। Additional cost include the risk that promotions might decrease long run brand loyalty और be more expensive than they appear. ये कह रहा है एक जो सबसे बड़ा रिस्क है वो क्या है कि लॉन्ग रन में हमारी ब्रांड की लॉयल्टी डिक्रीज हो सकती है, क्योंकि अगर आप बार-बार डिस्काउंट्स पे अपने प्रोडक्ट को दे रहे हो, कूपन्स दे रहे हो, फ्री सैम्पल्स डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, तो कंज्यूमर के माइंड में एक हम कह सकते हैं परसेप्शन बन जाती है कि शायद ब्रांड इतना अच्छा नहीं है तभी वो इतना प्रमोट कर रहे हैं, इतने ऑफर्स आ रहे हैं ब्रांड पे। तो लॉन्ग रन में हो सकता है कि हमारी ब्रांड की लॉयल्टी डिक्रीज हो जाए। और दूसरा, ये एक्सपेंसिव होते हैं। जब आप फ्री में कूपन्स दोगे, गिफ्ट्स दोगे, प्राइजेस दोगे, फ्री डेमोन्स्ट्रेशन दोगे, तो वो एक्सपेंसिव भी तो है as compare to other forms.
Some are inevitably distributed to the wrong consumers. और कई बार क्या होता है, जो हमारे ऑफर्स हैं वो सही कंज्यूमर्स के पास नहीं जाते, रॉन्ग कंज्यूमर्स के पास चले जाते हैं, जिसका इफेक्ट आता ही नहीं, क्योंकि वो फ्री कूपन्स तो ले जाते हैं, यूज़ कर लेते हैं, लेकिन फिर भी बाद में भी स्विच नहीं करते दूसरी ब्रांड से। और जो हमारे ओरिजिनल कस्टमर्स होते हैं, जिनको हम चाहते हैं कि वो यूज़ करें फ्री सैम्पल्स को और हमारे प्रोडक्ट के ब्रांड को परचेज करते रहें, उन तक वो ऑफर कभी पहुंचता ही नहीं है। दूसरी डिसएडवांटेज, स्पेशल प्रोडक्शन रन्स। और जब आप प्रमोशन करते हैं तो आपको स्पेशल प्रोडक्शन भी करनी पड़ती है, एक्स्ट्रा सेल्स फोर्स के एफर्ट्स भी लगते हैं, handling requirements bring other cost, और फिर SALES PROMOTION के प्रोग्राम को हैंडल करना भी अदर कॉस्ट को इन्वॉल्व करता है, उसमें भी आपका बहुत सारा पैसा लगता है। Finally certain promotions irritate retailers, और सर्टेन कुछ प्रमोशंस तो ऐसे होते हैं जो हमारे रिटेलर्स को इरिटेट कर देते हैं, who may demand extra trade allowance और रिफ्यूज टू कॉपरेट, क्योंकि कई बार या तो इरिटेट होने की वजह से वो हमसे एक्स्ट्रा ट्रेड का अलाउंस मांगते हैं कि हमें तो एक्स्ट्रा मनी अवार्ड करो, या फिर वो आपका रिफ्यूज़ कर देते हैं आपके साथ कोऑपरेट करने के लिए। तो यहाँ हमने देख लिए डिसएडवांटेजेस किसके, SALES PROMOTION के प्रोग्राम के। तो ये था हमारा SALES PROMOTION का पूरा प्रोसेस, इसके साथ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे इवेंट्स एंड एक्सपीरियंसेस, जो हमारा एक कम्युनिकेशन का मेथड है जिसके थ्रू कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड कम्युनिकेशन टारगेट ऑडियंस तक पहुंचा सकती है, और वो भी मास लेवल के ऑडियंस तक। मास लेवल के मेथड्स को हम स्टडी कर रहे हैं। तो ये हमारा हो जाएगा थर्ड मास कम्युनिकेशन का मेथड। दो मेथड्स को हमने डिस्कस कर लिया मास कम्युनिकेशन वालों को, एक था एडवर्टाइजिंग, एक था SALES PROMOTION। डिटेल में इनके प्रोसेस को हम 30 पार्ट्स के थ्रू कवर कर चुके हैं। तो आप देखें कि 30 पार्ट्स में हमारे इस चैप्टर के सिर्फ दो मेथड्स ऐसे कम्युनिकेशन के कवर हुए हैं जिनके थ्रू आप मास कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो अगर आपको आज की वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching Deesha Classes। और आप सभी से बस एक ही रिक्वेस्ट रहती है, प्लीज़ वीडियोस को शेयर कर दिया करो अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो वीडियोस को देखते तो हैं लेकिन उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching Deesha Classes।